हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani power और adani wilmar की। अगर आपकी इन दोनों के अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। यहाँ पर अगर देखेंगे तो कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न बना ऐसा लग रहा है और यहाँ पर इसका ब्रेकआउट आ सकता है जो कि छः सौ अस्सी रुपये के आसपास का जोन है। क्या ये ब्रेकआउट आ सकता है या नहीं? अभी अगर देखें थोड़ी सी सिचुएशन यहाँ पर अलग दिख रही है। ये ब्रेकआउट आने की संभावना हो सकती है, सब कुछ बढ़िया रहता है तो। और अगर ब्रेकआउट आता है तो कहाँ तक जा सकता है वो हम देखेंगे। पहले तो अगर देखें आज के कारोबार की बात तो यहाँ पर पंद्रह मिनट का चार्ट देखें तो सवेरे से ही जो है बार बार इसी लेवल के आसपास छः सौ पचहत्तर अस्सी के आसपास नीचे गया, वहाँ पर रजिस्ट्रेशन फेस किया। हालांकि एक चीज़ अच्छी दिखी कि नीचे गया लेकिन तुरंत ही वापस ऊपर चला आया। अभी भी नीचे सपोर्ट जो है, सपोर्ट एरिया वो इसका करीब दिख रहा है। वीकली चार्ट के ऊपर जब हम इसको देखते हैं तो यहाँ पर फाइव और नाइन वीक का मूविंग एवरेज ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन दिख रहा है। इसके आसपास जब तक इसके ऊपर बरकरार है, इसके ऊपर टिकने में ये कामयाब रहे तो वो स्ट्रेंथ जो है वो वापस आ सकती है कहीं ना कहीं, ये चीज़ भी ना भूले। और अभी यहाँ पर बुलिंजर बैंड लगाया है तो इसको देख सकते हैं वीकली चार्ट के ऊपर। और ऐसी जानकारी आपको और कहीं नहीं मिलेगी। सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों हमारे चैनल को। यहाँ पर अगर देखेंगे इसकी मिडल लाइन जो कि छः सौ पचानवे के आसपास है, पहला रजिस्ट्रेशन एरिया इसका ये हो सकता है अगर वो ब्रेकआउट आता है तो, लेकिन ये लेवल भी पार हो सकता है। उसके बाद सात सौ पचहत्तर रुपये के आसपास का जोन जो इसकी ऊपरी लाइन है, ये लेवल अगर पार होता है फिर ऊपरी लाइन तक जाने की संभावना रह सकती है। और सपोर्ट की बात करें तो छः सौ पंद्रह के आसपास का मिल सकता है। और इन तीनों ही लाइन्स के अंदर डेली और वीकली चेंजेस भी होते रहते हैं। डेली चार्ट के ऊपर जब हम इसको देखते हैं थोड़ी सी सिचुएशन अलग दिख रही है। ऊपर जो है छः सौ अस्सी क्लियरली यहाँ पर जो है अभी भी रजिस्ट्रेशन दिख रहा है, ऊपरी लाइन वहाँ पर दिख रही है। और सपोर्ट की बात करें तो पहला सपोर्ट एरिया नज़दीकी छः सौ पचास के आसपास, उसके बाद छः सौ बीस का जोन, छः सौ बीस के आसपास। उसके पहले भी जो है इसने कई बार जो है यहाँ पर और यहाँ पर सपोर्ट भी लिया था। तो ये सब इंडिकेटर्स काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। अब यहाँ पर ज़रा देखें एम एस सी डी की बात करें तो थोड़ा सा न्यूट्रल कंडीशन दिख रही है, इसके अंदर कुछ साफ संकेत नहीं दिख रहे। आर एस आई को देखें तो इक्यावन के आसपास, इसी वजह से सपोर्ट एरिया अभी भी करीब दिख रहा है। छह सौ के आसपास आता भी है तो वहाँ पर इसको अच्छा सपोर्ट मिल सकता है, वहाँ से एक अच्छा बाउंस बैक आ सकता है। वो लेवल थोड़ा सा दूर है तो इसकी फिलहाल हम बात नहीं करेंगे। सो ओवरऑल अब हम देखें कप एंड हैंडल जैसा यहाँ पर पैटर्न बना है। अब अगर इसका ब्रेकआउट आता है तो सवाल यह है कि कहाँ तक जा सकता है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये ब्रेकआउट होता है तो पहला इसका जो है रजिस्ट्रेशन एरिया ये सात सौ से सात सौ बीस तक आ सकता है। उसके बाद ये सात सौ चालीस से सात सौ पचास जो कि यहाँ पर इसने एक बार हाई बनाया था, तो इन दोनों ही लेवल तक जाने की संभावना रह सकती है। अब यहाँ पर अगर देखें तो थोड़ी सी स्ट्रेंथ के अंदर अभी तो कमी दिख रही है, लेकिन इस लेवल के आसपास जो है ये लेवल काफ़ी अच्छा खासा इंपॉर्टेंट दिख रहा था, सात सौ बीस के आसपास का जोन अच्छा खासा वॉल्यूम रहा था। उसके बाद ये गिरावट आई, अब थोड़ा सा कंसोलिडेशन रहा। तो एक तो बाजार का साथ रहे और अगर कुछ वॉल्यूम अच्छा खासा देखने को मिले, क्योंकि वॉल्यूम के अंदर थोड़ी सी पिछले दिनों के मुकाबले कमी यहाँ पर दिख रही है, तो एक अच्छे वॉल्यूम के साथ जो है बैकअप यहाँ पर देखने को मिला, एक फॉलो बाइंग देखने को मिले, तो यहाँ पर एक ब्रेकआउट आ सकता है। छः सौ अस्सी को क्रॉस करे, वहाँ पर क्लोजिंग दे दे तो एक तेज़ी की संभावना रह सकती है। तो इन सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन के ऊपर नजर रख सकते हैं। तो लेवल्स जो है वो हम यहाँ पर समरी ले लेते हैं। छः सौ सड़सठ का प्राइस है, पहला सपोर्ट एरिया इसका छः सौ पचास, उसके बाद जो है छः सौ बीस से लेकर छः सौ का जोन। तो ये इसके शॉर्ट टर्म की अगर बात करें तो सपोर्ट दिख रहा है। वैसे अगर लॉन्ग टर्म की बात करें तो एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है, हज़ार प्लस भी जाने की संभावना रह सकती है, ये भी ना बोले, क्योंकि ये जो कंपनियां अगर ये खरीदता है, जैसे कि खबरें आ रही है, उससे उसकी कैपेसिटी बढ़ सकती है, उससे इसका प्रॉफिट और रेवेन्यू बढ़ सकता है और आगे चलकर इसके शेयर के अंदर भी तेज़ी की संभावना रह सकती है। लेकिन हाँ, उसमें वक्त लग सकता है, ये भी ना भूले।
अब अगर रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस 680, उसके बाद 700 से लेकर 715 का जोन और उसके ऊपर जो है 740 से 750 का जोन, तो ये इसके जो है रजिस्टेंस हो सकते हैं। और यहाँ पर अगर देखें तो ब्रेकआउट की संभावना तो लग ही रही है, बस थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ जाए अच्छे वॉल्यूम के साथ। आज ही जो है 680 के आसपास का हाई तो बना लिया था, उसके ऊपर क्लोजिंग देते तो अच्छा रह सकता है। कल वापस इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। अब यहाँ पर देखते हैं adani wilmar को। यहाँ पर भी अगर देखते हैं तो अच्छे वॉल्यूम के साथ ये तेज़ी देखने को मिली थी, अच्छा खासा रनअप था, उसके बाद करेक्शन आया, फिर तेज़ी आई और उसके बाद ये लोअर हाई की ट्रेंड लाइन बनी हुई है। एक यहाँ पर हाई बनाया, फिर यहाँ पर, और इसका ब्रेकआउट जो है यहाँ पर हो सकता है 360 के आसपास, 360-65 के आसपास। बस ये लेवल पार होता है तो फिर से जो है वो स्ट्रेंथ वापस आ सकती है, फिर ये 380 से 400 तक जा सकता है और अगर 400 को पार करता है फिर इसके अंदर एक अच्छी खासी तेज़ी की संभावना रह सकती है। हम अब यहाँ पर देखते हैं आज के कारोबार की बात, तो इसके अंदर भी वही सिचुएशन है। सवेरे से ये गिरावट थी, उसके बाद हालांकि अच्छी बात रही कि नीचे ज़्यादा नहीं जा पाया। अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर्स हो गए आपको पता होगा यहाँ पर हमने बात की थी कि 340 के आसपास इसका सपोर्ट हो सकता है। दो तीन सपोर्ट की हमने बात की थी, तो एक सपोर्ट ये भी था। आज यहाँ पर इसने संभलने की कोशिश की। अब यहाँ पर अगर देखते हैं बुलिंजर बैंक को, तो यहाँ पर भी इसकी जो मिडल लाइन है उसको हालांकि इसने तोड़ दिया है, तो उसके नीचे की अगर लाइन जो है वो अभी 314 है, तो इस ये तो लेवल थोड़ा सा दूर है, तो इसकी फिलहाल हम बात नहीं करेंगे। लेकिन अगर ये 350 को वापस से पार कर लेता है तो वापस से वो स्ट्रेंथ वापस आ सकती है। और ये वीकली चार्ट है, फ्राइडे तक अगर इस लेवल के ऊपर ये क्लोजिंग देने में कामयाब रहता है तो वापस से ये 380-85 तक जा सकता है, जो कि इसकी ऊपरी लाइन है। डेली चार्ट के ऊपर जब हम इसको देखते हैं तो थोड़ी सी सिचुएशन अलग यहाँ पर दिख रही है। निचली लाइन जहाँ पर है वहीं पर इसने सपोर्ट लेने की कोशिश की है 340 के आसपास। अगर सब कुछ बढ़िया रहता है तो पहले तो ये 360 जैसे कि हमने बात की, ये इसकी मिडल लाइन है, ये यहाँ तक जा सकता है। अगर ये लेवल अगर क्रॉस होता है तो वो ट्रेंड लाइन का भी यहाँ से ब्रेकआउट हो सकता है, उसके बाद और तेज़ी की संभावना रह सकती है। और उसके बाद ये जो लाइन है अभी ये फ्लैट सी काम कर रही है, लेकिन उसके बाद ये उस तरीके से ऊपर एक कर्व लेना शुरू कर सकती है। और आर एस आई को ज़रा देखें तो 40 के आसपास ये काफ़ी इंटरेस्टिंग दिख रहा है, इस वजह से सपोर्ट एरिया जो है इसका करीब दिख रहा है। अगर आर एस आई तीस के आसपास आता है तो वहाँ से एक अच्छा बाउंस बैक की संभावना भी रह सकती है। तो थोड़ा बहुत अगर गिरावट आती भी है तो वहाँ से एक अच्छा बाउंस बैक की संभावना रह सकती है, जिसकी अब गिरावट अगर आती है तब की बात है, वो अगर बाजार के अंदर गिरावट आती है तब गिरावट आ सकती है, अदरवाइज दूसरा तो कोई रीज़न अभी नहीं दिख रहा है। पिछली बार भी यहाँ पर आर एस आई जब थर्टी के आसपास आया था तब एक अच्छा खासा बाउंस बैक आया था। सो अब इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देख लेते हैं। कल के दिन की बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इन दोनों ही लेवल के ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है। वहाँ पर अगर टिकने लगे तो अच्छा रह सकता है। 355 के आसपास वहाँ पर क्लोजिंग देते तो अच्छा रह सकता है कहीं ना कहीं। और 345 का प्राइस है तो 340 पहले सपोर्ट की हम बात करें तो 340, उसके बाद जो है 325 से लेकर 320 का जोन और उसके बाद जो है 300 रुपये के आसपास का जोन। तो ये इसके शॉर्ट टर्म के सपोर्ट दिख रहे हैं। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो पहला रजिस्ट्रेशन 360 से लेकर 365 का जोन, उसके ऊपर जो है 380 और उसके ऊपर 400 रुपये का जोन। तो ये इसके शॉर्ट टर्म के रजिस्ट्रेशन दिख रहे हैं। बस ये 400 को पार कर दे उसके बाद ये 500 प्लस जाने की इसकी संभावना रह सकती है, ऐसा लग रहा है। और ये एफ एम सी जी सेक्टर के अंदर है और उसकी डिमांड आगे चलकर बढ़ ही सकती है, कहीं ना कहीं ये चीज़ जो है हो सकती है। और लॉन्ग टर्म में अगर देखें तो तेज़ी की संभावना रह सकती है, लेकिन हाँ ये शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी रह सकती है। तो कल वापस एक इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो अगर आपकी इसके अंदर भी होल्डिंग है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। आज के वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मैच्योरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.